दस्तो नमस्कार आज का इस एपिशूड में येस वर्ड का बारे में येस वर्ड जो कमॉनिटी है इसका बारे में कुछ बाते आप लोगों साथ करूंगा ये येस वर्ड क्या है बहुत जागे में सुने होंगे येस वर्ड जो नाम ही काफी है येस दोस्त येस वर्ड ऐसा एक महत्वपूर्ण मीशन और विजन के साथ उभर के आया है जिसको पूरा दुनिया एवेल का निकले देया है अभी तक लगभग लगभग न्यूज के हिज़ा से असी कंट्री असी कंट्री में ये एस वर्ड कमोनिटी स्प्रेड हो चुका है तो चलिए अभी इसका डिस्क सबसे पहले दोस्त बात करेंगे जो एस वर्ड कमोनिटी का जो एस टोकेन निकला जो क्रिप्टो के टोकेन निकला मैं पहले एपिसोड में भी बाताया कि एक क्रिप्टो का चलते बहुत सारे कंपानी गलत सालत मैसेज दे रहा है बहुत लोगों को बहुत धिक्कती भी आय इस टोकेन जो शुरूआत हुआ था, 2022 इसी साल एप्रिल में शुरू हुआ था, और जिस दिन शुरू हुआ था दोस्त, उस दिन इसका फ्राइस था only to only 11.20, ग्यारा पैसा, और उस ग्यारा पैसा से अभी डिशम्बर चल ला है, अभी लगभग लगभग एक रुपिया 20 पै बहुत सरे लोग बोलता है, यो क्रिप्टो का टोकेन तो लेंगे पर इसकी यूज क्या है, अभी तक इंडिया का अंदर बहुत सरे यूज इस टोकेन से आप कर सकते हैं, यूटिलिटी है, यह मैं पहले एपिसूद में भी डिसकस किया, आप लोगो सब कुछ जानते हैं, बहुत सरे यूटिलिटी इसका है, तिसरा चीज, अभी तक का जो वर्ड लेवल का जो मेन मेन एक्सचेंज है, चार एक्सचेंज, जो क्रिप्टो कारेंसी का ट्रेड कर सकते हैं, चार बड़ा बड़ा एक्सचेंज में अल्रेडी लिस्टिंग हो चुका है, और उसमें ये एकदम रियल टोकेंज है, कोई दूबीदा नहीं है, और इनका फीचर सब लोग सब जानते हैं, डक्टर संदीप चोधरी जी का इनका बैक्डराउंड, पहले भी मैं कुछ डिसकास किया, अभी उनका मुह से कुछ जबानी मुह जबानी बात आब लोगो सुनाऊंगा और वखडी में, अब दूसरा बात जो मैं बता रहा था कि इसका जो प्रास प्रेडिक्षन जो आप मार्केट में क्या प्रास चैली इसको चेक करने के लिए, देखिए, क्रिप्टो का चेक करने के लिए आप लोग सब जानते हैं सबसे बड़ा हम लोग कहां चेक करते हैं कॉन मार्केट क्या तो आप लोग को ऑनलाइन में खोलिए प्राइस आज की दिन का आपको दर्सा आएगा मैं किलिप में भी कुछ देखा रहा हूं आपको ये किलिप में देखके आप लोगो पता चल जाएगा मैं अभी जस्ट चेक या अभी का जो इसका प्राइस था आज का डॉलर में 0.01493 तो इसको आप इंडियान रुपीज में आएनर में कनवार्ट करके देख लिए लगभग एक रुपिया उनीस बीस पैसा का असपास होगा तो दोस्तों ये वर्ल का बिगेस्ट मिशन है और ये मिशन किस चीज़ क्या है इसका मिशन और विजन जो बुला जाता है ये सेव टू आर्थ इंटर प्लार्णेट को सेव करने के लिए ये मिशन है ग्लोबल वर्मिंग कोफर जो एक मिशन चेरावाई इसका एक पार्ट है ये तो ये बहुत बड़ा चीज है ये पूरा बिश्च भर में ना किसरे ब इंडिया के लिए है ये कमुनिटी पूरा बिश्च का इस प्लानेट का भाला के लिए ये मिशन चलाया हुआ है तो बहुत सारे लोग सोचते होंगे कि येस इसमें हमें भी हिस्सा लेना चाहिए जरूर लेना चाहिए मैं इसका आगे में दिखाऊंगा कुछ न्यूज चैनल का जो में में मीडिया होता है में में मीडिया स्ट्रीम जो होता है उसका कुछ अलग अलग न्यूज चैनल के आपको देखाऊंगा इस टोकेन का उपर उसके बाद आखरी में देखाऊंगा डक्टर संदीच चोदर जी का कुछ बातें इस एस वर्ड कमूनिटी का उपर तो लास्ट तक सुनिए और साथी साथ मैं बताऊंगा दोस्त अभी तक जो लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब नह आते हैं वीडियो है इसको स्प्रेड करिए सेयार करिए और अभी किसी को लगता है कि यह इस मिशन में हमें भी हाथ बटाना चाहिए पर फैदा होगा दोस्त बहुत सारे इस मिशन में आप आओगे तो आपको भी इंडिवेजुल को भी फैदा होगा क्रिप्ट को पो मैं तो इसका मैं पहले एपिसूद में डिटेल्स बताया हूँ तो उसके बारे में जिकर अभी नहीं करूंगा पर मेरा वाट्सअब नमर सो हो रहा है तो मेरे को वाट्सब में मैसेज कीजिए हम लोग इस मिशन में जूरने के दिए एक लिंक प्रोवाइड करते हैं तो हमेरा पिशूद को खतम करेंगे कंपनी ने दो हजार चौबीस तक दुनिया भर में एक करोड मर्चंट को ओन बोर्ड करने का किया लक्ष क्रिप्टो करेंसी येस वर्ल बैंक टोकेन अब दुनिया भर के असी देशों में अप्लाप कम्पनी का लक्ष दोहजार चौबीस तक दुनिया भर के एक करोन मर्चंट को ओन बोर्ड करना क्या आप येस वर्ल दुनिया की बिगेस्ट मिसन पर क्राम करें इसका रोड मेप जाने के लिए इसके लिए इतनी बड़ी कानी जानने के लिए मुझे आप सब लगोगा इनर्जी लग जश्कन अपड़ेगा क्या आख तक करते हैं इनलोडशाठे करते हैं पर रॉडम्म मेप जानते हैं किस तरह से आने वाह समय में पूरी धुनिया में इजस्वृत्तया सज्ने वाला है तो आज़ जिह है नाओं आपके सामने वन खेंग रहो है सिंगल कलेप आपको ठीक हैla तूर फिंगे करूँ हमा डबने कलेप करना हैं कुछ सोच सकता हैं कि उसके कुछ internal और external missions होता हैं हर इंसान अपने-पने mission पर काम करता है और Yes World का उन्या का biggest mission बनने जा रहा है और आप भी उस mission के पाट रहेंगे और आप लोगों को आने वाल टाइम में प्राउड होगा इस इस का हर इंसान के किसी का mission होता है बस दालोड खानी है, लाइब को काटना है वो mission होता है किसी कोई गाओं का सर्फन्स बन गया किसी का अच्छा काम करना उसका mission है कि काओं में कुछ मैं करके दिखाओं किसी का mission है कि internal mission है कि मैं खाओं बैसे development की करूं और internal पैसा गाओं सांसत का mission है, अपना विदाय का सभी के अपने mission है develop करें, हर स्टेट के स्टेट में इंपूर्मेंट करें, रोड्स पुराइं, प्रीजिस बनाएं, मेड्रोजी लेख आइं सभी के अपने missions है, ओके हर कंट्री के प्राइमेस्टर, प्रसिटर्स के अपने mission है कितने strong jet planes हो, security हो, internet, security हो, अच्छी roads हो, अच्छी security हो, अच्छी technologies हो, अच्छी टेक्नोजी हो, सभी के अपने missions है दोस्तों, इन सब से बढ़के, yes world का mission बन गया है वो mission यह है, इस पूरी सस्टी, इस planet earth को सेवे दढ़ने का mission, yes world का बन चुका है क्या होगा, पूरी सस्टी को, पूरी इस planet earth को, जिसने आप रह रहे हैं कोई एक country की बात नहीं करा, सारे country के समूब का, एक mission है, उस planet को सेवे करने का लग से yes world ले लिया है कि आप त्यारेंस करिए, जिसको पूरा करना सिर्फ एक एक पांडर के हाथ में लिए, सभी को साथ चलिएगे, सारे country सो आप सब लेंगे तो, यह mission 100% पूरा करेंगे हम, कैसे करेंगे, सारा रोर में बताओं हम आपको, कैसे पूरा करेंगे, क्या करेंगे, त्यारेंगे हम, एक आर वापिस अजयाग ना, मैंने देश्ट को बढ़ दिया है, कि नेस्त में मैं ओफिस लेने जा रहा हूं, उसने इंपोसिब, जब जब मेरे लाइप में कोई भी कि मैं विदिन वन यहर में प्राइम में से मिलूँगा, प्राइम में से इनौट करेंगा, इंपोसिब, मैंने मैं जब में आप क्या दिखने हैं, क्योंकि मेरे लाइप में इनम्पोसिब को मिभी कोची चीज नहीं है, इंपोसिब, मुझे नजरे आता है, आई हैं पोसिब, मुझे बुला रहा हैं जाह नुज उक्लॉद लोग लोग लगया आगे आपका थिंकिंग हो भी यह वहां पर लिकिन मेरे है होता है I'm possible मुझी बुला रहा है अपनी तरफ और ने वो कैसे possible हो सकता है अपनी आज तक उस पर प्राम किया है तो आज तक जो जो भी मैंने तालगेश लिए वोमी अचिव किया है लेटेस्ट मेरे बेंक साथी स्टाटप का जो लगागा भी चार सो प्लस कड़ों की कमनी बन चुकी है पांच लाख एडवाइजर से हैं स्टाटप है इंडिया की जो बिगेश्ट ग्रोइंग इंडिस्टियर पिंटे के स्टाटप उसको में डिजाइन कर दिया है यस वर्ट के मिसन के लिए ही जो कि मुझे पता है 50% सेखता आप सेख कर सकते हैं बेंक साथी टेक्नोजिज प्राइवेट लिंटेट आरोसी में चेकर सकते हैं दो सिट्रेंट पास लाग दो की सेखरी मुझे लाइक कुछ निकरना सटल लेकिन सटल चीजे मुझे पसंद नहीं मुझे पसंद हैं तो आने माले दो साथ में 10,000 कोड़ी कमणी मनेगी तो आप डेटनोट कर लो जिसने मेरा कोई रोल नहीं है आज के दिन मेरे जाएं कर चुका हूं इससे बला कुछ नहीं है नियुद जो तरहिए कि वापीस कोई चेज़ न ही दुनिया में को इंड्गर दोस्तों आपने को यह बड़ा करना है अब इसने पड़े मिशन प्लानेट को कैसे सेव परें क्या-क्या रोड मेपस हैं इंफ्लेक्टर दुनिया का इनिक प्रोड है पूरी स्रेंटे स्कोर्ड है बोल सारे आपो कमेंट्स मिल जाएंगे उस तो है बात कुछ तो रियल है बात है तो व पूरी गलोगल के लिए बहुत बड़ा एंचलेंजिक आस्क है और इंट्रनेशनल जो और शांजेसंस हैं प्राइमिस्टर स्वानजा के तु 1050 का कमिट करके हैं कि हम इस मिशन को स्योट को जेरो करेंगे प्राइमिस्टर काम करना लिए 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 लिया नहीं है इ पहली बार एक नया एंटस्कोर बने आगया क्लिए सर जहां 36% इंपोर्ट रूटी लगती है वहां उस प्रडूर्ट को अंडेस्टन करके प्रडूर्ट का विजन समझ के उन्हेंट प्लस टाइम में 10% कर दिया इंपोर्ट रूटी बहुत बड़ी बाता सब्सक्राइब कश्टम कभी भी किसी को भक्सता नहीं है क्लियर आने वाले शिक्समस्ट तो विदिन वन एक इसको फ्री करा देंगे इंपोर्ट रूटी फ्री इंप्लेटर इतना यूनिक प्रड़ट जो हर इंसान को आने वाल टे उसने उसने प्रचेज गिया त्री तो फॉर एंपे उसका इंवेशन फरी हो रहा है और नेक्स्ट फ्री फाइब तक वह कमाएगा उसे अनिंग करेगा आगए लेगा इतना स्टम प्रड़ट तो उस प्रड़ट को आपके साथ रिटेल राम का वो उतर रहे हैं आज लगब कि अपने इस टोकन से कर बाएंगे तो जितने उसमें त्री मस लगें से फॉर मत या फाइब तो रिटेल में आजाएगा हम और इसके लिए भी बेकेंड में हम इस्टों टीम बना रहे हैं आने वाले तू से थ्री एस में फिप्टी थाउजंड इंप्लोमेंट देह रहे है यह अपने इनट्रेक्टर के तूंब थाई और यह को सब्सक्थास करना यह सो अपना ji वो स्टाटर्व इंडिस्ट्री की इनोवेशन्स वोली हमने किया है उसी फिल्क्सिव माहूं यह बहुत बड़ी उसी कोई है तो सोर टाइम में अच्छा नेट्रक वेस हम बना लेंगे सर नेक्स नेक्स बेच अच्छा था जो आते को चीव किया है वो जो भी मैं सोचता हूं उसको चीव किया है हमारा लक्स है वीदिन थ्री एर्स कुछ भीत ना पड़े इन परसेंट मार्केट को कवर करना है और नेक्स फाइलेर में मतलब मिनिमन दाइन दाइन है लेकिन फाइल दो शिक यह जतना तो हजाय बाइस का लक्स दे वह क्या करेंगे तब और वार्केट साइज बढ़ रहा है राकेट उसका बढ़ भर लखकर भी और इसमें कौरमेंट भी अपना सेयोग और इतने एड़ इत्यास पूरे दिन्या में क्रिप्टों के इंडिस्टी की द्यास में ऐसा आस तक नहीं हुआ, इतनी यूनिक चीज बताने जागा हूँ, इतना बड़ा आप लोगा से कमिट्वेंट कर रहा हूँ, कि आपकी ग्रोई होनी होनी है, आप ये सोल के साथे हैं, इतना बड़ा कम 10% मार्केट कावर करना है, विजन 3 या ये बिसे दे लग से हैं, आज दुनिया का रिज्टेस परसन कोन है सर, कोन है, अलन होते हैं, तो कापी क्यूरी जाए, विड्रोल भी मैनुवल प्रोसेस होते हैं, ओटो के इट वैसेटिक नहीं हो पर है, तो हमने इसका अप्रेट हो जाएगा, तो एक से दो दिन के अंदर, तो जैसे ओल्ड जो कोइन्स हैं, वा रूटीली कभी भी बने आजगा डाइमार, रूटीली कभी भी डिपोजिट कर सकते हैं, कभी भी कोई भी पेकेश रूम को एक्टिव कर सकते हैं, आने वाली 2-5 दिन में नए वि जाएगा, विड़ोल करेंगे, इस्टेट विड़ोल, एमिट टाइम, कभी विड़ोल करो, कभी भी कुछ करो, तो सब चीज़ी होगी सर, तो क्या असाथ यह चीज़ी होगी, साथ में हम बहुत बड़ी-बड़ी इनोवेशन पर काम कर रहे हैं, पूरी दुनिया में किसी कंट्री की एकोनोमी किस वे डिपन करती है सर, अक्सपोर्ट इंपोर्ट पर, जिस कंट्री का अक्सपोर्ट बड़ा, उसकी एकोनोमी स्ट्रॉंग, इस यह की 40 बिलियन डॉलर की अपना अक्सपोर्ट हो रहे हैं, इंडिया का, लेकिन 302 बिलियन का इंपोर्ट पर हो गया इसलिए इतना फ्रट नहीं है हमारे मिसन है कि ब्रोक्चेंट टेक्लोजी पर एक्सपोर्ट इंपर्व की को टेक्लोजी हम देख आ रहे हैं आज मार्केट में चिलिंज क्या है कोई अग्सपोर्ट करना चाहरा है तो उसके पास फंड पहले कोई देनी जारा कोई किसीने प्रेट्रेल पहले बेज़ दिया तो फंड निया इसकी वज़़से इंडिया का अक्सपोर्ट डियलोग ने उपा रहा है दुनिया का सबसे बिगेस अक्सपोर्ट चाहिना कर रहा है पूंटी थी परसेंट बहुत बड़ी चीज़ है तो पॉंट फाइब डिलियान डोलर का स अक्सपोर्ट कर रहा है इंडिया का वन डिलियान डोलर का मिस्टन है इस पर कि आने वाले 2030 तर वन डिलियान डोलर का करें तो हम ऐसा सोविशन लिए है इस टेक्नोलोजी ने बलांग सेंपे जिस पर कोई मालिक नहीं हो